अगर आपके पास तीन चार तरह की दालें हैं तो आप अपने लिए एक हेल्दी और प्रोटीन रिच नाश्ता बना सकते हैं। multigrain dosa. अक्सर लोग कहते हैं डोसा अच्छा नहीं बनता, तवे पर चिपक जाता है या फिर आसानी से फैलता नहीं है, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि एकदम परफेक्ट इडली डोसा बैटर कैसे बनाना है वो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जिससे आप एकदम क्रिस्पी डोसा और सॉफ्ट इडलीज बना सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम दाल चावल को भिगो लेते हैं। मैं यहाँ तीन कप इडली राइस ले रही हूँ। आप चाहे तो बासमती राइस का यूज़ भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने उससे भी डोसा बनाया है, वो भी ऐसा ही काफ़ी अच्छा बनता है। अब हम लेंगे एक कप तुअर की दाल यानी कि सांभर वाली दाल। दाल और चावल की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बस ध्यान रहे रेशियो यही रहना चाहिए, तीन पार्ट चावल और एक पार्ट बाकी की दालें। फिर इसमें डालेंगे एक कप चना दाल। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे एक कप उड़द दाल, एक कप मसूर की दाल। अगर आपके पास मसूर की दाल नहीं है तो आप इसकी जगह मूंग दाल भी ऐड कर सकते हैं। इसमें डालेंगे एक कप सोयाबीन या फिर लोबिया, एक चम्मच मेथी दाना। मेथी दाना डालने से बैटर अच्छे से फर्मेंट हो जाता है। अभी पानी डालकर तीन से चार बार अच्छे से धो लें और फिर इसमें साफ पानी डालकर पाँच से छः घंटे के लिए भिगोकर फ्रिज में रख दें। फ्रिज में इसलिए रखना है क्योंकि हम जब इसे पीसेंगे तो बैटर गर्म नहीं होगा। लगभग छः घंटे हो गए हैं, दाल और चावल अच्छे से भीग गए हैं। अभी हम इसमें ठंडा पानी डालकर पीस लेंगे। इसे आपको दरदरा पीसना है, जैसे कि स्क्रब की कंसिस्टेंसी होती है उस तरह का पीस कर एक फ्लोइंग बैटर बना लेंगे। फिर इसे ढक कर किसी बंद जगह पर या फिर माइक्रोवेव में सात से आठ घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए रख देंगे। तो मैंने इसे रात भर माइक्रोवेव में रख दिया था। नेक्स्ट मॉर्निंग मैं इसमें ऐड करूंगी एक चम्मच नमक और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये बैटर फर्मेंट हो गया है। ना ही कोई सोडा और ना ही कोई दही का यूज़ किया है, बहुत अच्छे से फर्मेंट हुआ है। इस बैटर को इसी तरह इडली मोल्ड में डालकर पंद्रह से बीस मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे तो आपकी सॉफ्ट इडलीज तैयार हो जाएंगी। और अगर आप डोसा बनाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा पानी डालकर पतला बैटर बना लेंगे। अभी एक बड़ा चम्मच बैटर लेंगे, तवे को मीडियम हॉट पर रखेंगे और इस तरह एक ही डायरेक्शन में धीरे-धीरे फैला लेंगे। फिर इस पर एक चौथाई चम्मच तेल को स्प्रिंकल करें और दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से सेक लेंगे। आप देख सकते हैं डोसा हमारा ब्राउन हो गया है। अभी इसे कॉर्नर से धीरे-धीरे से स्क्रेप कर कर उठा लेंगे और बस ये हमारा हेल्दी high protein breakfast बनकर तैयार है। इसे चटनी, आलू मसाला या फिर सांभर के साथ सर्व करें। खुद भी खाएं और घर वालों को भी खिलाएं। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।